बाढ़ नगर परिषद चुनाव का वोटिंग 10 अक्टूबर को होगा, जिसकी तैयारी और चुनाव प्रचार युद्ध स्तर पर जारी है। 27 वार्ड वाला नगर परिषद क्षेत्र के विभिन्न इलाकों में इन दिनों जनसंपर्क अभियान चलाए जा रहे हैं। वहीं प्रशासन मतदान कराने की तैयारी को लेकर कमर कसना शुरू कर दिया है। लेकिन मजे की बात है कि कुछ ऐसे भी मतदान केंद्र हैं जहां पर मतदान केंद्र बनाए जाने को लेकर मतदाता हैरान है। मतदाताओं का कहना है कि चुनाव को महापर्व कहा जाता है, लेकिन सुलभ शौचालय में यह महापर्व कैसे मनाया जाएगा। साथ ही नगर परिषद क्षेत्र के वार्ड संख्या 27 का जो मतदान केंद्र है वो सुलभ शौचालय में बनाया गया है, जो वर्षों से बंद पड़ा हुआ है और उसमें जंगल झाड़ उगे हुए हैं। मुख्य गेट पर बड़ा ट्रांसफार्मर लगा हुआ है जो माथे में टकराने का डर है। साथ ही अक्सर इसके खंभे में हाई वोल्टेज बिजली भी दौड़ती है। ओवरलोड होने के दौरान बार बार चिंगारी भी लोगों के माथे पर गिरने का खतरा बना रहता है, जिसके चलते बुजुर्ग और बीमार लोग मतदान करने से कतराते हैं। इलाके के लोगों ने मतदान केंद्र चयन करने वाले पदाधिकारियों पर सवाल उठाते हुए इसे यथाशीघ्र बदलने की मांग की है, लेकिन ऐसा संभव नहीं लग रहा है। मामले की जानकारी प्रखंड विकास पदाधिकारी डॉक्टर नवकंठ कुमार को भी है, लेकिन उनका साफ तौर पर कहना है कि मतदान केंद्र बदलना बेहद मुश्किल काम है। आगे विधानसभा चुनाव या फिर लोकसभा चुनाव में यदि स्थानीय नागरिकों की आपत्ति आती है तो इस पर निर्वाचन आयोग से मंतव्य लिया जाएगा। पर इतना तो जरूर है कि वृद्ध और बीमार लोगों को इस मतदान केंद्र पर कठिनाइयों का सामना करना पड़ेगा। इसी तरह का नजारा बाढ़ के उमानाथ मंदिर परिसर के पास वार्ड संख्या 15 और 16 के मतदान केंद्र का भी है, जो भी सुलभ शौचालय में ही मतदान कराए जाएंगे। स्थानीय नागरिकों का कहना है कि इसे अच्छा तो चलंत मतदान केंद्र खुले आसमान में टेंट लगाकर होता।
क्या क्या समस्या है यहाँ पे?
क्या समस्या देखिए ना सर ऐसे में कैसे वोट देगा आप ही देखिए। कहीं जो करंट
समस्या बहुत खराब है सर। समस्या सब बहुत खराब चल रहा है।
तब
हम्म, क्या?
यहाँ सर माथा सट जाता है यहाँ पे देखिए।
ये सब ये माथा चढ़ जाता है तो पूरा गंदगी फैला है।
हम तो मीडियम है पाँच बाई सात है फिर भी सट रहा है।
कैसे हम करेंगे सर?
ये देखिए पाँच बाई नौ है इसका तो पूरा टकरा जा रहा है।
पूरा गंदगी फैला हुआ है उसके बाद में शौचालय भी है।
तब
कैसे वोट देंगे सर यहाँ पर?
कब यहाँ पर कब से वोट पड़ रहा है? मतलब इसके पहले भी
वोट तो यहाँ पे पहले से ही पड़ रहा है बहुत पहले से पड़ रहा है।
नहीं वोट नहीं पड़ा है।
जगह लेकिन थोड़ा और फैला था इसमें और मतलब कंजस्टेड कर दिया गया है।
पूरा फैल था लेकिन ये सब पूरा कचरा हो गया है।
अंदर में शौचालय है गंदगी भी है देख सकते हैं आप लोग भी। इधर आने जाने का रास्ता भी नहीं है हम लोग को। यहाँ पे फिर भीड़ रहेगी तो लाइन भी लगेगी बगल में रोड है।
कैसे जाएगा कैसे भाई आवेंगे?
बहुत तरह के समस्या है सर। लेडीज़ रहेगी जेंट्स रहेगी।
लेडीज़ भी आवेगा तो कैसे जाएगा सर?
मान लीजिए जा रही है कोई लेडीज़ साड़ी भी फंस गया या फिर पानी पड़ा तो ज़मीन में नमी के कारण अर्थिंग से ले सकता है।
अभी बताइए आप।
इससे जान भी जा सकता है कई लोगों का। अगर अचानक ऐसा घटना हुआ तो। इस सब पर मनीष कुमार नाम है सर।
क्या नाम है आपका? कहाँ घर है?
दयाचक वार्ड नंबर सत्ताईस में।
सत्ताईस में।